दोस्तों, ये है nothing के सब ब्रांड CMF का Buds Pro. 3000 के Price रेंज में आने वाला एक बहुत अच्छा ईयरबड्स ही हो सकता है और काफ़ी मामलों में अपने सारे कॉम्पिटिटर्स को हरा सकता है। कंपनी का कहना है कि भाई 45 डीबी का Noise Cancellation इसके अंदर मिल जाता है। वैसे बता दूं, तीन टोटल मोड्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं, एक नॉर्मल, एक ट्रांसपेरेंसी और एक Noise Cancellation. Noise Cancellation के अंदर आपको तीन फिर उसके लेवल्स मिलते हैं कि भाई लो, मीडिया, हाई आपको किस पर सेट करना है, Noise Cancellation कितना चाहिए वो आप देख सकते हैं, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ मुझे लगी। कंपनी का कहना तो ये भी है कि भाई इनके अंदर दस एम एम के ड्राइवर्स हैं। अगर मैं ड्राइवर्स के साइज़ के हिसाब से जाऊँ तो बहुत ज़्यादा लाउड ही होने चाहिए थे, जितना कि ये नहीं है। अब मैंने अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट किया, अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट किया और मुझे पता चला कि बहुत ज़्यादा लाउडनेस नहीं है, ये थोड़े से कहीं ना कहीं कम रह जाते हैं। एक दो लेवल और ज़्यादा साउंड का दे देते तो ज़्यादा मजा आ जाता। बारिश के दिन चल रहे हैं तो बाहर भी आप जा सकते हैं लेकर के इनको, कहीं पर भी बौछार वगैरह से दिक्कत नहीं होगी। I P fifty four की रेटिंग मिल जाती है, डस्ट प्रूफिंग भी बना देता है और वाटर प्रूफ तो नहीं बट वाटर रेजिस्टेंट जरूर बना देता है। स्प्लैश प्रूफ आप कह सकते हो कि भाई ज़्यादा पानी से इसको दिक्कत नहीं होगा। मेनली स्वेट वगैरह के लिए होता है कि भाई अगर आपको पसीना वगैरह आ रहा है, आप जिम में काम कर रहे हैं, फिर दौड़ वगैरह रहे हैं, तब तकलीफ नहीं होगी। और फिटिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर आप मैं आपको ऐसे करके दिखा दूं, कितना भी हिला लूं मैं यहाँ से कहीं भी नहीं जाने वाला है। बट एक प्रॉब्लम है इनके अंदर जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा जेस्चर्स की, वो चीज़ हम अच्छे से समझेंगे। उससे पहले इसकी build quality की बात कर लेते हैं। बॉक्स तो काफ़ी अच्छा है, इंटरेस्टिंग सा गोल गोल बनाया, थोड़ा यूनिक लगता है देखने के अंदर। सामने की तरफ ब्रांडिंग मिल जाती है, नीचे की तरफ एक लाइट मिलता है जो कि ब्लिंक हो रहा है, ये रेड जलता है। अगर आपने पेयरिंग मोड पर डालना चाहते हो इनको निकालने के बाद तो ये रेड हो जाएगा। हुआ क्या? हाँ, तो इस तरीके से रेड हो जाएगा। अगर आप पेयर करना चाहते हो तो ये ब्लिंक करेगा, मतलब बंद चालू बंद चालू होता रहेगा जब तक पेयर नहीं कर लिया है आपने। तो इस तरीके से आपके काम आ जाएगा। चार्जिंग वगैरह में भी ये हेल्प करेगा। नीचे की तरफ एकदम फ्लैट है। यहाँ पर पीछे की तरफ देखेंगे तो एक हिंज मिलती है आपको जो कि ग्लॉसी फिनिश में। पूरा का पूरा जो डब्बा है, पूरा का पूरा जो केस है वो आपको मैट फिनिश के साथ मिलेगा, लेकिन जो हिंज है वो ग्लॉस फिनिश के साथ मिलती है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। नीचे की तरफ टाइप सी पोर्ट मिल जाता है जिसमें आप इसको कनेक्ट करके चार्ज कर सकते हो। चार्जिंग की बात हम आगे करेंगे भाई, बैटरी वगैरह काफ़ी अच्छी चलती है इसकी। हल्के फुल्के स्क्रैचेस जो है अभी मेरे हाथ से लग गए हैं, कल ही खोला था मैंने डब्बा, तो ये चीज़ मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पर। लेकिन जैसे ये खुलता है एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ सामने आती है कि भाई गूगल फास्ट पेयरिंग का सपोर्ट है, तो मेरे जितने भी एंड्रॉइड डिवाइसेस है वो पॉपअप हो जाते हैं, भाई कनेक्ट कर लो, कनेक्ट कर लो, कनेक्ट कर लो। ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट मिल जाता है, कनेक्शन connection काफ़ी ज़्यादा ईजी है इसका। और यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी सी मैग्नेट है, मैंने इसको ऐसे ऐसे अगर करता हूँ तो बड्स गिरने से पहले ढक्कन बंद हो जाता है। और ये हिंज काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, ये काफ़ी ज़्यादा क्वालिटी आपको इसकी लगने वाली है। अब आते हैं कि भाई कहाँ कहाँ पर ये अपने कॉम्पिटिटर से पीछे रह जाएगा। तो अगर आप Noise Cancellation के लिए लेना चाहते हो, सिर्फ एक कॉम्पिटिटर है जो इससे आगे है, जो कि रियलमी का बड्स एयर फाइव मिलता है, वो आपको लगभग सत्ताईस सौ अट्ठाईस रुपये में फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा। उस पर फिफ्टी डी बी का Noise Cancellation मिलता है, जो कि इससे सच में बेटर है। अगर आप ऐसे सुनने की बात करते हो, कैंसिलेशन की बात करते हो, प्रैक्टिकल की बात करते हो, नंबर से कुछ नहीं होता, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा बेटर मिलेगा। लेकिन ये जब मैंने खरीदा था ये पच्चीस सौ रुपये का था और उस पर दो सौ रुपये मुझे और ऑफ मिल गया, तो तेईस सौ रुपये के अराउंड मैंने इसके खरीद लिया है।
अगर मैं चार सौ रुपये और देता तो फिर शायद मैं वो ले पाता था। अभी तीन हज़ार के अराउंड इसका Price है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके चेक कर लेना, हो सकता है ऑफर हो तो आप फटाक से जाके खरीद भी लेना। पर एक चीज़ जिसमें अपने Price के सभी कॉम्पिटिटर्स को हरा देता है वो है इसका माइक। साउंड की बात नहीं कर रहा हूँ, आप ईयरबड्स लेते हो इसलिए ताकि भाई साउंड अच्छा मिले, उसकी हम आगे बात करेंगे। बट इसके माइक जो है छः एच डी माइक लगे हुए हैं इसके अंदर और काफ़ी अच्छे से काम करते हैं। मैंने जितने भी ईयरबड्स अभी तक देखे हैं भाई कॉलिंग में प्रॉब्लम देते हैं। अगर आप क्लोज प्लेस में बैठे हो, आवाज़ नहीं है तो दिक्कत नहीं जाएगी, लेकिन जब आप रोड पर जाते हो वहाँ पर तकलीफ आपको मिलेगी कि गाड़ियाँ जा रही है तो वो भी पूरा का पूरा नॉइस सामने वाले के पास जाता है। हालांकि आउटपुट एचडी वाला एचडी नहीं है, आपके फ़ोन का माइक ज़्यादा अच्छे से काम करेगा, पर ये नॉइस कैंसिल कर देता है सामने वाले के लिए भी। जब भी आप कहीं पर रोड पर घूम रहे हैं तो वो तकलीफ से आप बच जाते हैं। आउटपुट आप खुद सुन लीजिए, मैंने जो रिकॉर्ड किया था।
तो दोस्तों अभी मैंने अपने फ़ोन से दूसरे फ़ोन पर जिस पर रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वहाँ पर एक कॉल लगाया हुआ है और वहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है। तो अभी तो देखो कैमरा पर हूँ मैं, लेकिन आपको वो आउटपुट सुनाता हूँ कि वहाँ पर कैसा मेरे माइक का आउटपुट आ रहा है। अब जैसे मैंने आपको बोला कि जब आप खाली जगह पर रहोगे तो कोई तकलीफ नहीं आएगी, आवाज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, एच डी माइक उन्होंने बोल के दिया है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप खुद सुन लो कि आप आसपास अगर मैं थोड़ी बहुत चीज़ें ठोका पीटी करता हूँ तो क्या उसका आउटपुट निकलेगा। तो अगर ये चीज़ें मैं ट्रेवल पर ठीक हूँ तो अगर मैं बोल भी रहा हूँ तो इसको कितना वो अलग करता है, कितना ज़्यादा आवाज़ आपको आ सकती है। ये चीज़ें अगर मैं यहाँ पर हिला रहा हूँ तो क्या है ना, जब रास्ते पर होते हैं गाड़ियाँ वगैरह जाती है तो ये सारी चीज़ें परेशान करती है, सामने वाले को आवाज़ सुनाई देती है, तो वो चीज़ आप यहाँ पर देख लीजिए।
बहुत सारे फीचर्स के साथ आता है, मतलब टोटल चार पांच चीज़ें हैं जो आप जेस्चर से कंट्रोल कर सकते हो। जैसे कि गाने आगे अगर आपको आगे बढ़ाने हैं तो डबल टैप आप कर सकते हैं, गाने आपको पीछे करने तो ट्रिपल टैप आप कर सकते हैं। अगर आप डबल टैप एंड होल्ड करके रखते हैं तो साउंड को कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, एक राइट पे एक लेफ्ट पे आपके लिए और डाउन के लिए आप लगा देना। अगर आप टैप एंड होल्ड करते हैं तो आप Noise Cancellation का मोड चेंज कर सकते हैं कि आपको Noise Cancellation चाहिए या फिर ट्रांसपेरेंट मोड चाहिए या फिर आपको नॉर्मल मोड चाहिए। तो ये सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। इक्वलाइजर भी एप्लीकेशन के अंदर आता है, जिसमें आप या तो उनके दिए हुए बेस बूस्ट चाहिए आपको, ट्रेबल ज़्यादा चाहिए, जिस भी हिसाब से चाहिए, या फिर आप चाहें तो कस्टम भी उसको चेंज कर सकते हैं कि भाई आपको क्या चीज़ें ज़्यादा सुननी है, तो वो भी एक चीज़ मिलती है। हालांकि साउंड के आउटपुट की बात करूँ तो दोस्तों जैसा मैंने कहा लाउडनेस दस एम एम के ड्राइवर के हिसाब से बहुत ज़्यादा नहीं है, इवन लाउडनेस आपको कम लगने वाली है। पर sound quality की बात करेंगे तो ऐसा भी नहीं है, मैंने बहुत सारे ईयरबड्स देखे जिसमें sound quality बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, लाउडनेस कम होती है, बट इसकी sound quality भी उस लेवल की नहीं मुझे लगी। तीन हज़ार के Price रेंज में अगर मैं खरीद रहा हूँ तो मुझे sound quality से अच्छी खासी एक्सपेक्टेशंस थी, जो कि Realme Buds Air 2 ठीक कर देते हैं, जिस जो कि आप JBL का वाइब खरीद सकते हैं, वो तीन हज़ार के रेंज में आपको अच्छे खासे आउटपुट देंगे। इवन वन प्लस के बड्स अगर आप खरीदेंगे वो भी लगभग चौबीस सौ पच्चीस सौ के रेंज में आपको इससे अच्छी sound quality दे देंगे। Sound quality इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बेस जो है वो थोड़ा सा यहाँ पर आपको अजीब साउंड करता दिखेगा और ट्रेबल काफ़ी ज़्यादा हाई है। ओवरऑल जो मिड्स हैं उनकी भी आवाज़ आपको प्रॉपर नहीं आने वाली है, तो ये चीज़ें आपको फील होगी। अब मैं आपको जेस्चर्स की बात बता रहा था, जैसे कि मैंने आपको इसके मोड समझा दिया, आप single tap, double tap, triple tap यहाँ पर कर सकते हैं, टैप एंड होल्ड कर सकते हैं। पर दोस्तों ये मैंने टेस्ट किए प्रो और इससे पहले एक और मैंने किए थे सीएमएफ के ही बड्स थे वो भी। दोनों में मुझे फील हुआ कि इनकी जो स्टेम है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छे से काम नहीं कर पाती है। भाई आप जब सेंसर, जब आप जेस्चर का इस्तेमाल करना चाहते हो तो कई बार डबल टैप करने के बाद आप रुकते हो, आपको पता चलता है कि भाई नेक्स्ट साउंड लगेगा, बट नहीं लगता है। आप तीन चार बार डबल टैप करते हो उसके बाद वो स्विच होता है। आप टैप एंड होल्ड करते हो साउंड बढ़ाने के लिए, वो तीन चार बार करना पड़ता है तब होता है। जनरली ऐसा नहीं, बट हाँ ती, हर तीन से चार, चार बार में आप एक बार ये मिस करता हुआ पाओगे इसको। तो वो चीज़ मुझे पुराने वाले में भी, मतलब जो उनका नॉन प्रो वर्जन है उसके अंदर भी फील हुआ और इस वाले के अंदर भी फील हुआ कि टैप जो जेस्चर्स हैं वो अच्छे से काम नहीं करते हैं। जबकि स्टेम काफ़ी बढ़िया सी लग रही है, यहाँ पर माइक के लिए नीचे होल दिए गए, यहाँ पर भी ब्रांडिंग आपको मिल जाती है, अंदर की तरफ आपको इसकी बैटरी चार्ज करने के लिए कनेक्टर मिल जाता है। तो इसकी भी क्वालिटी, build quality काफ़ी अच्छी थी, बट ये जेस्चर्स सही से काम नहीं करते। बैटरी की हम बात कर रहे थे तो भाई अगर आप इसको एक बार चार्ज करते हो तो कंपनी का कहना है उनचालीस घंटे का बैकअप आपको इसके अंदर मिलेगा। अब उनचालीस घंटे कैसे हैं, तो ये जो है एक बार में ग्यारह घंटे चल जाते हैं, ऐसा उनका कहना है। और तीन से तीन से साढ़े तीन चार बार आप इसको चार्ज कर पाओगे, तो केस के साथ उनचालीस घंटे टोटल चल जाएगा। वैसे अगर आप यूज़ करने आते हो, कल से ही मैंने यूज़ करे तो बैटरी बैकअप काफ़ी बढ़िया है, बैटरी में कोई भी तकलीफ मुझे नहीं आई है। और इवन साथ ही साथ ये दस मिनट में चार्ज होते हैं। अगर आप दस मिनट के लिए इनको यहाँ पर छोड़ देंगे तो साढ़े तीन घंटे का बैकअप ये आपको दे देते हैं, जो कि एक अच्छी बात है। तो अगर आप कहीं ऐसी जगह पर काम कर रहे हैं जहाँ पर दिन भर आपको हेडफोन्स की जरूरत पड़ती है या फिर कॉलिंग वगैरह ज़्यादा करना चाहते हैं तो, तो कॉलिंग का जो है आपके लिए काम हो जाएगा कि साढ़े तीन घंटे दस मिनट में चल जाते हैं। अगले वाले को भी आप साढ़े तीन घंटे चार्ज करके रख सकते हैं। एक ईयरफोन आपके लिए काफ़ी अच्छे से काम कर देगा। बात करते हैं गेमिंग की, तो जिन लोगों को गेमिंग के लिए लेना है भाई दिखने में काफ़ी कूल है लेकिन गेमिंग के लिए नहीं है, क्योंकि आप अगर बीजीएमआई खेल रहे हैं मान के चलिए तो आपको प्रॉपर लेटेंसी समझ में आएगी, zero point five second, zero point four second आपको समझ में आएगा कि भाई लेट हो रहा है, आपका गेमिंग एक्सपीरियंस उतना ज़्यादा अच्छा नहीं होने वाला है। ये सोच समझ कर आप आगे बढ़िएगा। गाने सुनना है, ठीक ठाक सा आउटपुट मिल जाएगा। सबसे अच्छे अगर आप लेना चाहते हो तो भैया ये कॉल के लिए मुझे लगे हैं, क्योंकि सामने वाले के लिए आपका जो आवाज़ है वो क्लियर जा रहा है, आप कितनी भी भीड़ में रहो नॉइस कैंसिल करके भेजता है, जो कि बहुत अच्छा है। Noise cancellation ठीक ठाक सा इसका है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कहूँगा क्योंकि कॉम्पिटिशन में बहुत ज़्यादा अच्छे ईयरबड्स हैं, बट वहाँ पर भी काम करता है। अगर तेईस सौ रुपये के बजट में तेईस या चौबीस सौ में मिल जाता है तो आपके लिए बेस्ट बाय बेस्ट परचेस हो सकता है, बट अगर ये तीन हज़ार में आप लेना चाहते हैं तो मैं थोड़ा सा रिस्की बोलूँगा। इसकी जगह आपके पास दूसरे ऑप्शन है जो कि मैंने वीडियो में बताए और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा उनकी लिंक, वो भी चेकआउट कर लेना। तो ये था ओवरऑल। अब इनके बारे में अगर आपके मन में कोई और क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। Thank you.